मखाम खटम फिनिश बंद कर दिया तो पेकिस्तान वालों रोक के रखा था सबसे गरीब कंट्री के लिश्ट में आता है हिंदोस्तान बंबे मार्केट बन दुकाने बन खाने पीने की चीजे बन यहां तक गारी घोड़ा भी बन ना मुझे कोई सिमकाट का कोई शॉप दिखा नहीं पीके आज पहली नाइट गुजारा करना पड़ेगा इस ताजिकिस्तान कंट्री में तो साथ बच के चार मिनिट गाईज गूड इव वोटल बुस्टाउन तीन सो रुपए के आस पास के हिसाब से यह वोटल काफी अच्छा लगा सिर्फ एक दिक्कत है कि यहां पर कीचन नहीं है और मैं कुछ भी बना नहीं सकता हूं कुक नहीं कर सकता हूं तो मैंने इन से पूचा कि मेरे पास सिमकाड नहीं है तो मुझे 0101 करके इस तरह से कुछ ब्रैंडिंग वेगर है तो यहां पर इस तरह की जितनी बड़ी कारे हैं सब ज्यादा मुझे वही नजर आ रही है और आप देखिए अभी जब मैं आया था तो दुकाने वेगरा खोली थी फिलाल यहां पर भी सारी दुकाने बंदें तो देखते ह हैं मैं सोचाओ थोड़ा सा वाउक करता हूं अभी तक का जो एक्सपीजियंस है यानि फॉर्स कंट्री कजाकिस्तान फिर उच्बेकिस्तान और यह ताजिकिस्तान इन तीनों का जो मेरा फॉर्स डेका एक्सपीजियंस है तो टुटल यह पोजिट है मैंने आपको बताया ह होगा कि यह किस्तान कंट्री गाइस संटरलенд एशिया कि सभी कंट्री में यह सबसे गरीष कंट्री की लिश्ट में आता है और वाकई ही वह भुशब्लब्मेंट इंंसां इस जहीं है तो इस के इस की सब ज्युक्रींस है अभी तक शुक्राइं सी तुम्हें जरूरảo करता ह और यह ताजिकिस्तान कंट्री का फ्लैग तो रोड वेगे रहे तो काफी चोड़ी है और यह अभी मैं बाहर आगया हूँ तो यह मोहतरमा जी थी जिनको मैंने हाथ दिखाया कि यार मैं बात में जाओंगा आप चले जाओ तो नहीं मुझे बोला नहीं आप जाओ फिर मैं जाओंगी साने पीने का हिसाब यह है कि मैं आया हूँ तो मेरे पास थोड़ा सा ब्रेट था और कॉफी जो इस्टेंट बनाता है ना तो वह मेरे पास पड़ावा था तो जिनकी केट्ली है ना इस होटल में उसको यूज करके मैंने कॉ असलम अलेकुम तो तरबूज वेगरे देखे यहां पर इस तरह से लोग खर्बूजा तरबूजा यह तो भाई भर भर के बेच रहा है और सारी दुकाने भाई बंद है तो यह एक्चली जहां पर मैं रुकावा हून है यार इस एरिया को बोलते हैं सुमोनी एरिया सुमोन तरफ घुझाब्तान कांट्री यार मैं तो आया हूँ आभ रोड आपको आना है तो वर्णा बोड़र जो ताजिकिस्थान शेयर करता है वह एक टो किर्गिस्तान से परशलिबंगाने शेयर करता है ऑर चारो तरफ यह खोजान शेयर ना और यहां पर जो भी कुछ लिखा हुआ है ना सब कुछ इनके लोकल ताजिक लैंग्वेज में लिखा हुआ है जो कि इनका नेशनल लैंग्वेज है सारे बड़े-बड़े मॉल कॉंप्लेक्स हैं अभी तो बंद नजर आ रहे हैं ताजिकिस्तान में सेंटल एशिया की एक ल क्योंकि पर्शन इंपायर का एरा रहा है दूसरे नंबर पर आता है अफगानिस्तान और तीसरे नंबर पर ये खुद ताजिकिस्तान तो काफी इंट्रेस्टिंग फैक्ट इसके बारे में आपको मुझे बताना है फिलाल अभी तुम्हें ऐसे गुमने तहलने निकला हूं और डाड़ी वे अपनी बड़ी हो गई थी अब मुझे ढोलना है कि बीर्ड में ट्रिम कहां करा हूं क्योंकि अफरीका में जब भी में कराता था तो भाई सब गायब हो जाता था और कुछ ऐसा है इस ताजिकिस्तान कंट्री का नेशनल फ्लैग गाईस तो तीन कलर है यह एक रेस्टुरेंट दिरा भाई और आई तिक यह भी बंद हो चुका है तो यहां पे जो भी आइटमें दिक रहा है कि बुछ भूलाओ आड़ दिख रहा कि अब फुलाओ सिमोमोंय मार्केट जो यहां पर भी तो बंद हो चुका है यहां पर भी दिखनें रहे मुझे आप खुद देखिए नजर दोड़ाईए कोई भी बंदा यहां पर नहीं है इतनी जल्दी बंद क्यों हो रहा है मुझे तो यह लॉजिक नहीं संद आया वैसे यह खुजान शहर जो है और यह फर्गना वैली के सायर दरिया के आसपास उसके सिराने पर लोकेटेड है ऐसा बोलते हैं तो पानी वगर आइटिंग जो आता होगा वैली से ही आता होगा मौंटेन रेंज से और पूरे कंट्री की जो पॉपुलेशन है ताजिकिस्तान की वो एराउंड वन मिलियन के आसपास है और 100% इसलामिक कंट्री को बोल सकते हो 96% के आसपास यहां पर इसलाम यानि मुस्लिम कम्मुनिटी रहती है वो भी सुनी मुस्लिम और बाकी के रिमेनिंग इनके अलग-अलग दिलीजिन के लोग हैं और जो इनका ट्राइब मुस्ली ताजिक सबसे जादा रहते हैं फिर इसके बाद किर्गिस वाले रहते हैं फिर उच्बेक रहते हैं फिर बाकी के कुछ मिक्स कम्मुनिटी की लोग इस ताजिकस्तान कंट्री में रहते हैं यह कुछ दुकाने हैं कपड़े की और किचन वेर वेगर की तो ऐसी है दुकाने यहां पर एक फास्फूट जंक्शन यह दिख रहा है देखते हैं यहां पर साथ कुछ मिल जाए तो यह देखे अच्छी बात यह है कि इसमें इंग्लिस में मेनो लिखा हुआ है ओ मकाम खटम फिनिश बंद कर दिया इतनी जल्दी इंउया बंद कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो में है यहां बाला है कर दो क्र ऑखं़ा है इंग Nahin, तो यार यह लो बाइसाब बंद हो गया आप सुबद 10 बजे आई तब यह खुलेगा तो यार कुछ पंगा होने आइंक ताजिकेस्तान में एडवेंचर होने वाला है आप लोग खुद देख रहे हो पहले तो आज किसी तरीके से वजबेकिस्तान वालों ने रोक की रखा था तो यार आप समय है तो यार ने और से अजाधा हूरा यह नो भीज आए जैस्टेश्टेश्टान मर्केट क्लोर June बंभी ए खुड़ाउन सुडूल यह खुड़ाअ मार्केट क्लोउ देस बट्यान सुल्णि एफ दिएवें अलवी क्लोर टाइंक ताईक है क। ने जाए क खेर कुछ लोग रश्यन भी बोलते हैं तो अब प्राब्लम यही हो रहा है कि यार मुझे ताजिक आती नहीं है तो फिर भी थोड़ी बहुत बात करने की कोसिस कर रहा हूँ तो मार्केट बन, दुकाने बन, खाने पीने की चीजे बन यहां तकी गाड़ी घोड़ा भी बन, तो अब सब कुछ बाइवाक है और आइटिंग पानी पीके आज पहली नाइट गुजारा करना पड़ेगा इस ताजिकिस्तान कंट्री में गाईज अब आप लोग क्या कहते हो, आइटिंग यह नीचे अंडर ग्राउंड मार्केट हैं, दुकाने हैं जो की फिलहाल अभी बन है, अड़े साथ बच चुके हैं साम के, और अभी भी सूरज भगवान यहां पर भी थोड़े से ज़ादा देर तक दिख रहे हैं कॉमर्शल प्रेसे हैं, जो की फिलहाल सब कुछ बंध हैं, सामने मुझे बस स्टेंड और टक्सी स्टेंड भी यहां के दिख रही है कुछ सारी दुकाने बंध हैं, और सब लोग अपनी दुकाने अच्छली बढ़ हार हैं अभी इस टांग पे इस बढ़ हैं, आप बसम्तिन अच्छामी नामा? आप एंष यहां इंच्छामी ज्याओ नामा यी तो नादी बजाग हैं तो यह बाइस आप बोल रहे हैं कि जो होटल बुस्तान वाण यहां पर मैं रुका हो यहां के किलो मिटर अलड़ी में वॉक कर क्या गया तो बोल रहे हैं कि वहां पर जा इस पूरे एरिया में वही एक लोता है एक ऐसा प्लेस जहां पर आपको खाने पीने को मिलेगा माशानला very difficult no food close close BLOL his name BLLOL माशानला ABUBAKH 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 तो यह आर फैमली है इंटक यह न्की दुकान है TV वे गरे की LED वे गरे की यह बेशते हैं तो यह सारा कुस्तोफ इलहाल बन नजर आरा एंग ना यूतुबर? या यूतुब तो ताजिकिस्तान का नाम ताजिकिस्तान क्यों पढ़ा इसके पेछे के जो हिस्ट्री है वो मैं आपको बता देता हूं गाइस कि 7th century के आज पास खातनित अरब ग्रुप के लोग यहां पर आये थे रहने उन ग्रुप को पर्चेन लैंग्वेज में ताजिक बोलना उन्हों हमने स्टार्ट किया जिसकी वजह से यह ताजिकिस्तान हुआ कुछ ऐसी है हिस्ट्री इस ताजिकिस्तान कंट्री के नाम को लिए फिलहाल अभी भी मैं भटक रहा हूं आज फॉर्स डे खाने पीने को लेके और दूर-दूर तक तो कुछ मिल नहीं रहा है अब देखते है है अभी तक ना मुझे कोई सिम कार्ट का कोई शॉप दिखा और ना ही खाने पीने की जगह एक दिखी भी तो वह भी बंद अब यहां पे यह देखिए एट्यम वगरे कैसा है तो यह छोटे-छोटे इनके बैंक है तो इस तरह से इन्होंने एट्यम इस्टॉल किया हुआ ह अब यह क्या है अब यह एक्चली रिचार्ज वगरे करने के लिए आप देखें यह इनके जो अलग अलग टेलीकॉम ऑपरेटर कंपनियां है ना टी सेल बाकिक्विल यह सारे यहां से मैं रिचार्ज वगरे कर सकता हूं अभी तो यह किसी के हैल्प लेके मुझे सीखना प अब हमें एड यह अब डिचार्ज रह रहें है झाल आ जाय रहा है इपर अब द्केक्षक एम ड्यूत रहा है यह वर। अब द्यूत कि अजिक फिर समय यह वर्भर यह तो अझार्द आन एंव यह विभ्रूत कि अजिए अजिक इस प्रद्दों मेरे यह एदी क्यों इन भ आएब्स, एकमाल, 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 एकम तो यह भाई साब भी बोल रहे हैं कि भोस्ताउन होटल जाओ सिर्फ वही एक लौता प्लेस है तो आज दिक्कत होने वाली बट भाई साब ने थोड़ी सी हेल्प कर दिबता दिया तो यह एक्चुली ने यहां की यार बसेस हैं जिसको यह लोग मस रुकता पर सेडीस बेन की यह गाड़ी है और यहां पर जो इनका नंबर प्लेट है ना ताजिकिस्तान का वह इनका फ्लैग टीजे यह नुमेरिक फिर अलफागे फिर नुमेरिक तो कुछ ऐसा है बाकि यह देखिए यहां पर कुछ ऐसा है महौल यह आइटिंग शोमा कंपनी है जो की औरेंज जूस को बनाती है तो यह अपनी तरफ से इन्हों ने मुझे ओफर कर दिया तो आइटिंग फॉर्स डेही लोकल ताजिक की जो रियल हॉस्पिटालिटी वह मुझे सुब से देखने को मिल रहा है बॉर्डर से लेके काका ने मदद की फिर वापस से मेरा सूटकेस चूट रहा था तो जिस गाड़ी से मैं उस भाई साम ने मेरी मदद की और वापस से एक-डो बंदो ने और मुझे पहुंचाया इस बुस्टान होस्टल तर इंसरिग्रा ओन यह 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 यूटुप यूटुप यूटूप यूटुप यूटूब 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 टो तर से है वार रिष्ट हля हो नांश हर दरह कर दो बार तोड़ लाग्भा में वोग एंट टोरीस्ट टुरिस्ट यो प्लॉघंद नर्थ लाग्र में वीजिट विजिट वीजिट विजट विजिट वीड हिज एब रहे मत्रह में जो यहां पे इनों ने इस तरह से पोल लगाए हुआ है जिसमें यह कोई फ्लावर टाइप का इनों ने डिजाइन किया हुआ है तो जिस पे यह स्ट्रीट लाइटिंग इनों लगाई हुई है काफी अच्छा है अब देखिए सारे नाम इनके लोकल लैंगुज में लिखे हुए अब आप लोग बता हुए कितना प्राइस कितना है यहाँ पर नो 10 सॉ नौ 40 नो 10 साथ को अल्यक्म ओ आलेकूं अबоляकूm श्मूंचाल मी हिंदुसतान गमब्य जाक्ति माइक है प्राइस गईसल मैण।र्ज कर इक प्राइस करते हैं प्राइस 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 प्राइसा गास यूप आvention प्राइज पाना प्राइस कफिरों से कसमोनी का यह स्ट का यहल्यूज तो यहार छार शौंहों मौनिक यहार ना इंपकर ग्रत्रिकाफ गय्ञा से को अधलբ कर यह किताफ तो कुछ ऐसा है हिसाब किताब नो नो पेट्रोल लो ओके ओके माशाल ला थैंक्स तो यह अभी आमिन भाई मिले हैं जो कि थोड़ी बहुत इंग्लिस बोल पार रहे हैं तो इनसे मैं आके इनकी दुकान है तो मैंने इनसे पूछा कि क्या कुछ वेजिटरियन का उप्शन है तो इन्होंने बोला वेजिटरियन में कुकी वगेर अगर आपको खाना है या इस इसा रखिया कि यहां पर अभी फिलहाल साम के टाइम पर पांच बजे के बाद आप कोशिस करिए कि उसके पहले खापी लीजे वरना सब कुछ बंद हो जाता है फिलहाल इनके दुकान पर मैं आपको कुछ प्राइस वेगर दिखा देता हूं जो यहां पर यह लोग बेच तो यह चिप्स एक्चली मुझे लेना था तो यह है बड़ा वाला बीस सो मोनी का यह आठ सो मोनी का दे रहे हैं बाकि कुछ यह प्राइस इन्हों लगाए हूँ आप यह देखिए जैसे यह बिस्किट है तो यह 15 सो मोनी इधर यह वाला है 10 सो मोनी बाकि आई तिंग कुछ इनके पास सामान वेकरे है यहाँ पर स्वेट बेखिए लगे़ काफी रखंगे वे धाया है यह थीजिए प्राइस और नॉम्मल प्राइस मिल थिस इन्डेस भ्राइस इंडिया वाली बाकिट इंडेस बाइस जीनिये को तो यह पुछ यह पुछ यह पर यह आप यह प्रा चैपत्ती वेगरे भी है अब भी यह चैपत्ती 14 समोनी का है कुछ पानी वेगरे है कोल रिंग वेगरे है तो कुछ ऐसा है हिसाब पिता भाई अंडो पे भी इन्हों ने उपर से देखे मार्किंग करके रखी यह सारे सौसेस हैं सारे नॉन वेजिटरिन आइटाम है चौकले 20 समोनी के आसपास है और अन एवरेज की प्राइज में आपको बता रहा हूं गाई ताजिकिस्तान कंट्री का जो हिस्ट्री रहा है ना गाईज वह पांसो बीसी के आसपास का है और बोला था कि सिक्स्ट और सेवन्थ सेंचुरी में यहां पे जो सबसे पहले लोग आना श पेकिस्तान के वीडियो में आमिर तिमूर वेगेरा ने इंडिया पे दिल्ली पे अक्रमण किया हुआ था तो उस वजह से उस रोट सिल्क रोट का टाइम था तो वहां से क्रॉस करके आप सोची अपने हिंदू लोग यहां पे रहते थे कॉमबजा स्ट्राइब जो की आज सेंचुरी के आसपास सोवियत यूनियन का दबदबा हुआ यानि रशिया ने राज किया और फाइनली कंट्री को इंडिपेंडेंस मिली तो यार ताजिकिस्तान को जो इंडिपेंडेंस मिली नहीं वह 9 सिप्टेंबर 1990 को मिली और आइटिंग सेंटल इस्या के जितने भी क आसपास बोला आता है कि सबसे बड़ा लोकल सिविर वाल हुआ था जहां पे इनके लोकल ग्रूप आपस में काफी जादा दंगे फसाद इन्हों ने किये और उस वज़े से पूरे कंट्री को काफी जादा नुकसान हुआ गाइस और जिसके आज भी ये ताजिकिस्तान इसा उतना ग्रो नहीं कर पाया बाकी मुझे लग रहा है कि रात में बटकने से अच्छा है मैं वापस अपने होटल पर पहुसता हूं और जो हर एक लोगों ने मुझे सजेश किया है कि बाजू में कैफे में जाओ और वहां पर साइद आपको कुछ खाने पीने को मिल और स्वीट वैसे भी मैं जल्दी खाता नहीं हूं कम खाता हूं तो यह एक पंगा है फिलाल यह कोई केक की दुपान है फिलाल तो यह सब कुछ बंद है वाई है घ्यक्न ओर यह पीडिवाईड में दिस्ट्रिक में डिस्ट्रिक को डिवाइड किया गया है जमात में यांशा है इस्ट्रक्चर इस ताजिकिस्तान कंट्री का डेमोग्राफी अगर आप देखोगे फिलहाल ठक गया हूं संसेट भी हो रहा है वीडियो भी थोड़ा सा आइधिंग गोप्र से शुट कर रहा हूं तो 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 बेटर है कि मैं अपने होटल पर पहुंचूंचूंच खाता पीत कई एक तो खाऊंगा रहां दूव के यहां मीयूटूब व्लग शिजड़ का में ट्रेवल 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 न ताजिकिस्तान सब्सक्राइब से एक बार प्यार से हिदर उदर कुछ नडश करके के समझाना यह important है अफरीका में और यहां Central Asia के अभी तक मेरी जर्णी में काफी डिफ्रेंस आपने अफरीका में इस तरह से खुले आम सड़क पे निकल के रात में वह भी व्लॉक करना दिन में व्लॉक करो तो आपको लोग उठा ले जाएंगे रात की तो बहुत दूर की बाद तो कुछ ऐसा है नजारा बाकि यहां पर साइकल भी देखे लोग चला रहे हैं तो इस पूरे ख कुछ तो यार नॉन वेजिटेरिया नहीं संज में आ रहा है तो देखते हैं क्या है यहां पर कुछ ऐसा होने वाला है तो काफी दिक्कत होई पहले तो एक्स्प्लेइन करने में कि मैं खाऊंगा क्या क्या क्योंकि सब कुछ यहां पर जितनी भी ग्रेवी है वो पूरा तो मैंने इनको एक्स्प्लेइन किया कि मुझे 100% वेजिटेरियन खाना खाना है तो इसमें भी काफी ही समझाना पड़ा बट एक भाई साप जिनको इंगलिस आती थी तो उन्होंने समझा इस बात को और फिर उन्होंने मुझे जो बोला कि एटलीस आप इस तरह से कुछ ख चट्मी रूखा सूखा ऐसे ही भाई खाना पड़ेगा इस सलात के साथ तो देखता हूँ नमक वगए तो आइनों ने दिया हुआ है वरना यह काली मिर्च और नमक में डालके खानी की कोसिस करूँगा तो यह प्लेट उन्होंने एक्चुली मुझे बोला कि 9 सुमोनी यान कि कुछ ठंडा है राइस तोड़ा सा गरम है बाकि फ्राइस ठंडा है पूरा मैकरोनी ठंडा है और आलू तोड़ा सा यह एट दोपहर का यह गर्मी तो थोड़ा सा मुझे वैसा इसमेल टाइप का लग रहा है तिलहाल नमक नहीं है उपर से मैंने अभी यह काली मिर्च का टॉपप कर लिया हुआ है तो ट्रावलिंग करते वक्त इस तरह से कई डिर सारे चैलेंजेस आते हैं जो सायद हम आपको नहीं दिखा पाते हैं दिखाने की कोशिस करते हैं तो वह फील नहीं हो पाता है तो यार खाना पीना हो गया इस रेश्टोरेंट से और बिल जो बना वो चौदा सुमोनी का बना यानि लगबग सौर रुपए के आसपास